यही चाहती हूँ कि कुछ तवज्जो दें हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि अब ये ये जो बात है ये एक मुद्दत से चल रही है, ये जो बात है ये परेशानी सालों बीते जा रहे हैं और हम बेजार आ गए हैं। तो अब सीएम को भी रेफ़र किया था ये बात फडणवीस साहब को, वो भी कोशिश में लगे हुए हैं। तो अब पीएम साहब को शामिल करेंगे तो उम्मीद है कि कुछ अच्छा रिज़ल्ट आए। दस साल हो गए हैं और दिलीप साहब की तबीयत अच्छी नहीं रह रही है, क्योंकि ये हालात देख के दिलीप साहब इतने अफसुर्दा हो गए हैं, इतने उदास हो गए हैं, नेचुरली उनके हेल्थ पे असर पड़ रहा है इस बात का। और इस आदमी जो कि ये लैंड ग्रैबर है समीर भोजवानी, अपना मसल पावर जैसे कहा अभी चिराग ने यूज़ कर रहा है, अपनी दौलत का इस्तेमाल कर रहा है, बिकॉज़ बेशुमार दौलत है उसके पास। अच्छा, उसके कनेक्शंस भी खूब हैं, पॉलिटिकली बहुत स्ट्रांग है वो। अब खुदा जाने कि वो पॉलिटिकल वो फंडिंग भी करता होगा। तो जो भी हालात है वो पूरे यानी कि वो एडवांटेज ले रहा है दिलीप साहब की तबीयत नासाज होने का, कि दिलीप साहब की तबीयत ख़राब है, which is such a terrible thing.